Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो है आपका SSC MTS का 12 नवंबर के फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 12 नवंबर के फर्स्ट शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC MTS exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि which of the following carbohydrates is present in milk, यानी निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट जो है ये आपका दूध में मौजूद होता है। तो देखिए ये जो आपका लैक्टोज नामक जो कार्बोहाइड्रेट होता है ना, ये आपका दूध में जो वो मौजूद रहता है। तो लैक्टोज आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और मैं आपको बता दूं कि लैक्टोज जो है ये आपका एक कार्बोहाइड्रेट है जिसमें आपका ग्लूकोज का एक अणु और गैलेक्टोज का जो है एक अणु एक साथ जो वो आपके जुड़े हुए होते हैं। और एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है कि लैक्टोज का जो है रासायनिक या फिर आणविक सूत्र जो वो पूछा जाता है। तो देखिए लैक्टोज का जो रासायनिक सूत्र होता है ना, ये आपका C twelve S twenty two और ओ इलेवन होता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा था कि अलीवर्दी खान की मृत्यु के बाद बंगाल का शासक जो है ये कौन बना था। तो देखिए अलीवर्दी खान की जो मृत्यु है ना, ये आपका 1756 में हुआ था और इसकी मृत्यु के बाद बंगाल का जो शासक है ना ये सिराजुद्दौला बना था। तो सिराजुद्दौला आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में अगर आपसे पूछा जाए कि अलीवर्दी खान जो है ये आपका बंगाल का शासक जो ये कब बना था, तो देखिए अलीवर्दी खान जो है ना ये आपका बंगाल, बिहार और उड़ीसा का जो नया शासक है ना ये 1740 में बना था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि कलिंग के राजा खारवेल का जो संबंध है ना ये किस वंश से था। तो देखिए अगर राजा खारवेल की बात कर ले तो इसकी जो प्राचीन भारतीय राजा जिसकी जीवनी जो है ये प्रसिद्ध हाथी गुम्फा शिलालेख में मिलती है और ये जो आपका कलिंग उड़ीसा में जो ये आपका शासन करता था और ये जो आपका महामेघवाहन वंश जिसे जो आपका चेदी वंश के रूप में भी जो है वो जाना जाता है, तो ये जो आपका राजा खारवेल था ये आपका चेदी वंश से जो वो संबंधित था। तो ऑप्शन में आपका चेदी वंश दिया गया था, तो चेदी वंश आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि पंडित बिरजू महाराज किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है। तो देखिए पंडित बिरजू महाराज की बात कर ले तो ये जो आपके कथक नृत्य से संबंधित है, तो कथक आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर इनके घराने के बारे में पूछा जाए तो देखिए पंडित बिरजू महाराज जो है ये आपके कालका बिंदादीन घराने से संबंधित है। इसके अलावा कथक जो है ये आपका उत्तर प्रदेश राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है। और यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि पंडित बिरजू महाराज को जो है किस वर्ष में पद्म विभूषण से जो वो सम्मानित किया गया था? तो देखिए पंडित बिरजू महाराज को जो है आपके 1986 में जो है इन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारतीय संविधान में ग्यारहवां जो मौलिक कर्तव्य है ना ये कब जोड़ा गया था? तो देखिए वर्तमान में आपके ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जो है ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन जो कि आपका वर्ष 2002 में हुआ था और इसके माध्यम से हमारे संविधान में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जो वो जोड़ा गया था। तो आपसे ईयर पूछा गया था तो वर्ष 2002 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर संविधान संशोधन अगर आपसे पूछा जाए तो ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन के तहत जो है वो जोड़ा गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और इससे प्रीवियस शिफ्टों में आपसे पूछा गया था कि जब ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था उस समय भारत के जो है प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री कौन थे? तो देखिए जब ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था ना उस समय भारत के जो प्रधानमंत्री थे ये आपके अटल बिहारी वाजपेयी थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये तो हो गया आपका ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य के बारे में। अगर हम लोग बात कर ले दस मौलिक कर्तव्य के बारे में तो देखिए दस जो मौलिक कर्तव्य है ना ये आपका इंदिरा गांधी सरकार के द्वारा जो वो आपका जो है वो जोड़ा गया था। यानी जब आपका दस मौलिक कर्तव्य जो 1976 में जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, उसमें जो भारत के प्रधानमंत्री थी ना वो आपके इंदिरा गांधी थी। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि मेहरानगढ़ किला जो है ये किसके द्वारा जो वो बनवाया गया था? तो देखिए मेहरानगढ़ किले का जो निर्माण है ना ये आपके राठौर वंश के राजपूत शासक राव जोधा के द्वारा जो इसका निर्माण जो वो करवाया गया था। तो राव जोधा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा आप कमेंट करके जवाब दीजिएगा कि मेहरानगढ़ का जो किला है ना ये किस राज्य में स्थित है, ये जो आप कमेंट करके जरूर जवाब दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सतहत्तरवां जो संतोष ट्रॉफी है ना इसका आयोजन जो है ये कहाँ पर किया गया था? तो देखिए सतहत्तरवां जो संतोष ट्रॉफी है ये आपका वर्ष 2024 में हुआ था और ये जो आपका ईटानगर अरुणाचल प्रदेश में जो है इसका आयोजन जो है वो किया गया था। तो ईटानगर अरुणाचल प्रदेश आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर किस स्टेडियम में किया गया था अगर ये पूछा जाए तो देखिए ये जो आपका टूर्नामेंट है ना ये आपका गोल्डन जुबली स्टेडियम में जो वो किया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से किस विटामिन में जो है ये आपका कोबाल्ट होता है? तो देखिए विटामिन बी ट्वेल्व में जो है ये आपका कोबाल्ट जो है वो पाया जाता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि 1970 में किस कुचिपुड़ी नृत्यांगना को पद्मश्री अवार्ड से जो वो सम्मानित किया गया था? तो देखिए 1970 में कुचिपुड़ी नृत्य के लिए जो है वेदांतम सत्यनारायण शर्मा को जो है ये आपका पद्मश्री अवार्ड से जो वो सम्मानित किया गया था। तो वेदांतम सत्यनारायण शर्मा आपका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि the national animal of Nepal is, यानी नेपाल का जो राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो देखिए नेपाल का जो राष्ट्रीय पशु है ना ये आपका गाय है, तो गाय आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि नेपाल के द्वारा जो है 20 सितंबर 2015 को जो है अपना नया संविधान जो वो अपनाया गया था, जिसमें गाय को जो ये आपका राष्ट्रीय पशु जो वो घोषित किया गया था। वहीं अगर भारत के नेशनल एनिमल की बात कर ले तो देखिए भारत का जो राष्ट्रीय पशु है ना ये आपका बाघ है, और इसे जो आपका 18 नवंबर 1972 को जो है भारत का राष्ट्रीय पशु जो वो घोषित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना। इसके अलावा नेपाल के कुछ और अगर राष्ट्रीय प्रतीक की बात कर ले तो देखिए नेपाल का जो आपका राष्ट्रीय पक्षी है ना ये आपका इम्पियन मोनाल है, जिसे हिमालयन मोनाल के नाम से भी जो वो जाना जाता है। नेपाल का अगर राष्ट्रीय फल आपसे पूछा जाए तो देखिए नेपाल का जो राष्ट्रीय फल है ये आपका नारंगी है। नेपाल का राष्ट्रीय पुष्प या फिर राष्ट्रीय वृक्ष अगर पूछा जाए तो देखिए नेपाल का जो राष्ट्रीय वृक्ष या फिर राष्ट्रीय पुष्प है ना ये आपका बुरांस है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहा था कि a double fault is associated with with the game of, यानी जो डबल फॉल्ट जो शब्द है ना ये किस खेल से जो वो आपका जुड़ा हुआ है। तो देखिए डबल फॉल्ट की बात कर ले तो ये तो एक तो आपका टेनिस और बैडमिंटन दो खेलों से जो ये आपका जुड़ा हुआ है। तो ऑप्शन में आपका टेनिस दिया गया था, तो टेनिस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि the Mauryan the legend of Ashoka, ये जो पुस्तक है ना ये किसके द्वारा जो वो लिखा गया है। तो देखिए the Mauryan the legend of Ashoka ये जो पुस्तक है ना ये आपके कोमल भानवेर के द्वारा जो वो लिखा गया है, तो कोमल भानवेर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि in which year Dalton's atomic theory was proposed by John Dalton, यानी जॉन डाल्टन ने जो है किस वर्ष में डाल्टन के परमाणु सिद्धांत का प्रस्ताव जो वो रखा था। तो देखिए जॉन डाल्टन के द्वारा परमाणु सिद्धांत का जो प्रस्ताव है ना ये आपका वर्ष 1808 में जो वो रखा गया था। वहीं अगर जॉन डाल्टन के परमाणु की खोज किस वर्ष की थी अगर ये प्रश्न पूछा जाए तो देखिए परमाणु की जो खोज है ना ये आपका वर्ष 1803 में जो वो किया गया था, तो 1808 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगर बात कर ले इलेक्ट्रॉन के बारे में अगर आपसे पूछा जाए तो देखिए इलेक्ट्रॉन की जो खोज है ये आपका जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था, और किस वर्ष में किया गया था तो ये आपका अठारह सौ संतानवे में जो वो किया गया था। न्यूट्रॉन की जो खोज है ये आपका जेम्स चैडविक के द्वारा किया गया था, और प्रोटॉन की जो खोज है ना ये आपके गोल्डस्टीन के द्वारा जो वो किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका था कि which one of the following mountain peaks of the Himalayas is not in India, यानी हिमालय के निम्नलिखित पर्वत चोटियों में से कौन सी भारत में जो स्थित नहीं है। जहां पे ऑप्शन में आपका धौलागिरी, नंदा देवी, महेंद्रगिरी और गुरु शिखर जो वो दिया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि भारत में आपके कौन कौन सी चोटियां स्थित है, जैसे कि नंदा देवी जो है ये आपका उत्तराखंड राज्य में स्थित है, महेंद्रगिरी की बात कर रहे हैं तो ये आपका उड़ीसा राज्य में स्थित है। गुरु शिखर की बात कर ले तो ये आपका राजस्थान राज्य में स्थित है। लेकिन ये जो आपका धौलागिरी है ना, ये आपका भारत में स्थित नहीं है, बल्कि ये आपका नेपाल देश में स्थित है। तो धौलागिरी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर धौलागिरी के हाइट की बात कर ले तो देखिए इसकी जो ऊंचाई है ना इस पर्वत की, वो आपका 8167 मीटर है। यानी अगर फीट में बात कर ले तो ये आपका 26,795 फीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हमारा था कि मोगुबाई कुर्डीकर ये जो आपके किस संगीत से जो वो संबंधित है। तो देखिए मोगुबाई कुर्दीकर की बात कर ले तो ये जो आपके जयपुर अतरौली घराने की एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायिका थी और ये जो आपका हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक से जो ये आपका संबंधित है। तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायिका आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हमारा था कि who has been appointed as the director of the special protection group यानी एसपीजी चीफ इन नवंबर 2023, यानी नवंबर 2023 में जो है विशेष सुरक्षा समूह प्रमुख के निदेशक के रूप में जो है ये किसे जो वो नियुक्त किया गया है। तो देखिए नवंबर 2023 में जो है आपके एसपीजी के चीफ के रूप में जो है ये आपके आलोक शर्मा को जो वो नियुक्त किया गया है। तो आलोक शर्मा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए आलोक शर्मा से पहले जो है आपके एसपीजी के निदेशक ये जो है कौन थे, तो देखिए आलोक शर्मा से पहले जो है ये आपके अरुण कुमार सिन्हा जो है ये आपके एसपीजी के जो वो निदेशक थे और ये जो आपके 2016 से 2023 तक जो है इस पद पर जो वो कार्यरत रहे थे। और मैं आपको बता दूं कि अरुण कुमार सिन्हा जो है एसपीजी प्रमुख सॉरी एसपीजी के प्रमुख पद पर जो है ये सेवा देने वाले सबसे ज़्यादा समय तक जो है ये निदेशक जो वो बने थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा बात कर ले एसपीजी की स्थापना ये जो है कब हुआ था, तो देखिए एसपीजी की जो स्थापना है ना ये आपका वर्ष 1985 में हुआ था। और एसपीजी का कार्य क्या होता है, तो देखिए इनका जो कार्य होता है ना वो प्रधानमंत्री, इसके अलावा पूर्व प्रधानमंत्री और उनके परिवार के सदस्यों का जो वो सुरक्षा करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था, in which state PESA act came into force in 2023, यानी 2023 में जो है किस राज्य में पेसा अधिनियम जो वो लागू हुआ था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि साल 2023 में जो है झारखंड में पेसा कानून को जो है अंतिम रूप जो वो दिया गया था। हालांकि अभी भी झारखंड में जो है आपका पेसा अधिनियम के दायरे से ये बाहर है। तो ऑप्शन में अगर आपका झारखंड दिया गया हो तो फिर भी आपका करेक्ट आंसर नहीं होगा, क्योंकि झारखंड में आपका पेसा अधिनियम जो वो आपका अभी लागू नहीं हुआ है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि पेशा का जो फुल फॉर्म होता है ना ये आपका पंचायती एक्सटेंशन ऑफ शेड्यूल्ड एरियाज होता है। और इसके अगर पेसा एक्ट की बात कर ले तो देखिए पेशा अधिनियम जो है ये आपके 1996 के तहत जो है पांचवी अनुसूची के क्षेत्रों में अनुसूचित जनजाति और उनके प्रशासन और नियंत्रण से जुड़े मामलों को जो है ये आपका संबोधित जो है वो किया जाता है। और इस अधिनियम के तहत जो है ग्राम सभा को कुछ अधिकार जो है वो दिए गए हैं। और ये जो आपका पेशा अधिनियम है ये किन किन राज्यों में लागू है, तो देखिए पेशा अधिनियम की बात कर ले तो ये आपके आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, राजस्थान, तेलंगाना, इन सभी राज्यों में जो है आपका पेशा अधिनियम जो वो लागू है। तो ऑप्शन में आपका मध्य प्रदेश दिया गया था, तो मध्य प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ था कि which of the following decades registered negative population growth in India, यानी निम्न में से किस दशक में जो है भारत की जनसंख्या में नकारात्मक वृद्धि जो है वो दर्ज किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि 1911 से 1921 के दशक में जो है आपके भारत में जनसंख्या में जो है नकारात्मक वृद्धि जो वो दर्ज किया गया था। तो 1911 से 1921 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि who was the first women president of the Indian National Congress, यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो है प्रथम महिला अध्यक्ष ये जो है कौन बनी थी। तो देखिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो प्रथम महिला अध्यक्ष है ना ये आपका एनी बेसेंट बनी थी। और एनी बेसेंट जो है ये आपके 1917 में जो है ये आपका महिला अध्यक्ष के रूप में जो वो चुनी गई थी। तो एनी बेसेंट आपका करेक्ट आंसर होगा। और देखिए जब क्वेश्चन में आपका रहे कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष अगर आपसे पूछा जाए तो ये आपका सरोजनी नायडू बनी थी। और सरोजनी नायडू ने जो है ये आपका 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता जो वो किए थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर अन्य महिलाओं की बात कर ले तो देखिए विजय लक्ष्मी पंडित की बात कर ले तो ये आपके संयुक्त राष्ट्र महासभा की पहली महिला अध्यक्ष बनी थी। इसके अलावा अगर पहली मुख्यमंत्री की बात कर ले तो देखिए भारत की जो पहली महिला मुख्यमंत्री है ना ये आपका सुचेता कृपलानी बनी थी। इसके अलावा अरुणा आसफ अली के बारे में पूछा जाता है तो देखिए अरुणा आसफ अली जो है ये आपके 1942 आंदोलन की नायिका भी जो है इन्हें कहा जाता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि who elects the presiding officer in the state legislature, यानी राज्य विधानसभा के पीठासीन अधिकारी यानी अध्यक्ष का जो चुनाव है ना ये कौन करते हैं। तो देखिए राज्य विधानसभा के पीठासीन अधिकारी यानी अध्यक्ष का जो चुनाव है ना तो ये आपके मेंबर्स ऑफ विधानसभा यानी विधानसभा का सदस्य जो वो चुनाव करते हैं, तो विधानसभा के सदस्य आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न पूछा जाता है कि राज्य विधानमंडल के निचले सदन को जो ये क्या कहा जाता है। तो देखिए राज्य विधानमंडल के निचले सदन को जो है ये आपका विधानसभा कहा जाता है और ऊपरी सदन को जो है ये आपका विधान परिषद जो वो कहा जाता है। वहीं अगर भारतीय संसद की बात कर ले तो देखिए भारतीय संसद के निचले सदन को जो है ये आपका लोकसभा कहा जाता है और ऊपरी सदन को जो है ये आपका राज्यसभा जो वो कहा जाता है। इसके अलावा अगर बात कर ले एग्जाम में पूछा जाता है कि लोकसभा की जो है पीठासीन अधिकारी के जो है ये कौन होते हैं, तो देखिए लोकसभा के जो पीठासीन अधिकारी है ना ये आपके अध्यक्ष होते हैं। वहीं अगर बात कर ले राज्यसभा के पीठासीन अधिकारी कौन होते हैं, तो देखिए राज्यसभा के जो पीठासीन अधिकारी होते हैं ये आपके सभापति होते हैं, यानी राज्यसभा का जो पदेन सभापति होते हैं वो कौन होते हैं, तो ये आपके उपराष्ट्रपति होते हैं। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि what is the coniferous forest across subarctic, यानी उपनगरीय क्षेत्र में फैले शंकुधारी वन को जो है ये क्या कहा जाता है? तो देखिए उपनगरीय क्षेत्र में फैले शंकुधारी वन को जो है ये आपका टैगा जो वो कहा जाता है, और टैगा को ही जो ये आपका बोरियल या फिर आपका बर्फ वन के रूप में भी जो वो जाना जाता है। तो ऑप्शन में आपका जो है टैगा दिया गया था, तो टैगा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि when four to ten people in a group of men take a loan it is called as, यानी जब चार से दस लोग मिलकर बैंक से लोन लेते हैं तो इसे जो आपका क्या कहा जाता है? तो देखिए जब चार से दस लोग मिलकर बैंक से लोन लेते हैं ना, तो इसे जो आपका जे एल जी यानी ज्वाइंट लाइबिलिटी ग्रुप जो वो कहा जाता है। तो ज्वाइंट लाइबिलिटी ग्रुप आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा था कि which is the iron and steel plant of Jharkhand, यानी झारखंड का लौह और इस्पात संयंत्र कौन सा है? तो ऑप्शन में आपका बोकारो स्टील प्लांट जो वो दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका बोकारो स्टील प्लांट है ना, ये झारखंड के बोकारो जिले में स्थित है, तो बोका, बोकारो स्टील प्लांट आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा झारखंड के अन्य लोह और इस्पात संयंत्र की बात कर ले तो ये आपका जमशेदपुर इस्पात संयंत्र भी है जो कि आपका जमशेदपुर में स्थित है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये तो हो गए आपके तेईस क्वेश्चन। अगर हम लोग चौबीसवें और पच्चीसवें क्वेश्चन की बात कर ले तो देखिए चौबीसवें क्वेश्चन में जो आपका स्टेटमेंट बेस्ड जो है वो प्रश्न पूछा गया था, जो कि आपका त्यौहार से जो है प्रश्न जो वो स्टेटमेंट बेस्ड पूछा गया था। तीन त्यौहार का नाम दे दिया गया था, जैसे कि लोसर फेस्टिवल का दे दिया गया था, साका दावा का दे दिया गया था और नौरोज का जो वो आपका दे दिया गया था। तो इसमें आपका क्या पूछा गया था, कौन सा स्टेटमेंट की मतलब किस राज्य से संबंधित है, यानी लोसर त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है या फिर किस समुदाय के द्वारा मनाया जाता है, ये जो आप कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। और इसमें आपका गलत स्टेटमेंट चुनना था या फिर सही स्टेटमेंट चुनना था। वहीं अगर पच्चीसवें क्वेश्चन की बात कर ले तो ये भी जो आपका स्टेटमेंट बेस्ड जो वो प्रश्न आया था, जो कि आपका पाल डायनेस्टी, गुर्जर प्रतिहार और राष्ट्रकूट वंश से जो आपका संबंधित आया था। तो इससे भी आपका पच्चीसवां प्रश्न क्या बना था, आप जो है कमेंट करके जो वो जरूर बता दीजिएगा। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.